Hello students, myself Nitin Singh from Chanakya College of Education Bettiah. आज की क्लास में मैं एफ सेवन सब्जेक्ट कोड के अंतर्गत यूनिट सेकंड में डिस्कशन करेंगे, जो हम लोग पिछले क्लास में संख्या की अवधारणाओं और समझ के बारे में विकास देखने की बात किए थे। छात्रों में संख्या की अवधारणाओं की समझ कैसे विकसित करेंगे, इन तमाम बिंदुओं पर डिस्कशन किया गया था। आज उसी कड़ी में हम देखते हैं संख्याओं से बच्चों को गिनती से परिचय। बच्चे को हम गिनती से कैसे परिचित कराएंगे, बच्चे को गिनती से परिचय किस प्रकार से कराया जाए, इस बिंदुओं को आज हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। गिनती से परिचय, गिनती से अंडरस्टैंडिंग बच्चों में कैसे कराई जाए। गिनती से परिचय एक मान लेते हैं चार वर्ष का बच्चा जयंत है, जो संख्याओं को तो बोल लेता है, वह संख्याएं किसी भी क्रम में बोलता है। जैसे कभी उसको कोई संख्या याद आ जाती है, वो बोल देता है चार तीन दो एक, किसी एक सीक्वेंस में नहीं, किसी क्रम में बोल देता है। अर्थात जब उससे पूछा जाता है कि तुम चार लिख कर दिखाओ, तो जयंत को चार लिखना आता है। उन्होंने कहा हमें चार लिखना आता है। उन्होंने चार संख्या को इस प्रकार से किया। इट मीन्स किसी भी संख्या को आप किस प्रकार से प्रेजेंट कर रहे हैं। मान लेते हैं तो चार की एग्जाम्पल है, अभी हमने कहा आप दो लिखिए, आप टू को ऐसा लिख देंगे। बच्चे को संख्या के बारे में आइडिया है, लेकिन सीक्वेंस के बारे में आइडिया, संख्याओं को बोल लेगा लेकिन क्रम में नहीं बोल पाएगा। तब बच्चों से उस माता ने उसके पूछा कि ये बताओ ये आपने इसको कैसे सीखा। जयंत बोला, उससे पूछा गया कि ये संख्या के साथ में संबंध आपने कैसे बनाया है, तो उन्होंने बताया कि गेंद से। जब उसकी मम्मी ने पूछा कि गेंद से गेंद से आपने कैसे अंडरस्टैंड बनाया, उन्होंने बताया कि किताब में चार ऐसे लिखा होता है, अर्थात चार इस प्रकार लिख करके चार वेद का निशान, चार कुश का निशान लिख कर यह चार होता है। जयंत नहीं बोल पाया। अर्थात कहने का मतलब जयंत से जब भी पूछा गया चार का कंसेप्ट आपने कैसे बनाया, उन्होंने बोला बुक से। उसको पूछा बुक में ये कैसे चार लिखा गया, उन्होंने बोला किताब में चार ऐसे ही लिखा है। तो मम्मी ने कहा ऐसा लिख कर क्या, जयंत नहीं बोल पाया। इसका मतलब कि उसकी कक्षा में की बुक में चार ऐसे लिखा गया, चार, इसका मतलब ये चार है। वो बच्चा नहीं ये समझ गया क्लास को हम जीरो लिख दें, चार का प्रत्यय यही है।
इस उदाहरण से स्पष्ट होता है कि जयंत इस बात को नहीं समझ पा रहा है कि चार वस्तु चार किस समूह पर लागू हो सकता है। क्या हम कह सकते हैं कि उसे संख्या का अर्थ पता है, जैसे एक से दस तक की संख्या है। संख्या को दोबारे में उसको समझ है, लेकिन संख्याओं के अर्थ के बारे में आइडिया नहीं है। जैसा कि हम पहले भी जान चुके हैं, गिनने का मतलब क्या होता है। जब कोई बच्चा गिनती लिख लेता है, इसका मतलब यह नहीं कि उसे गिनती करना आता है। इसके ऊपर देखो उदाहरण से स्पष्ट होता है कि बच्चे को काउंटिंग के बारे में आइडिया है, लेकिन इसका ये सटीक जवाब नहीं है कि उसको संख्याओं को सीक्वेंस क्रम में एक आता है, निश्चित क्रम में उसको आता ही है। बच्चे से बच्चे में गिनती या गिनने की क्षमता विकसित करने में चीज़ों को सचमुच मदद मिलती है, वह है वास्तविक संख्याओं की गिनती। इसमें जो वास्तविक संख्याएँ की काउंटिंग होती है, इससे उनकी गिनती करने में सुविधा मिलती है। बच्चों को दो पत्तियाँ, दो पेंसिल, दो किताबें दिखाकर, दो बार ताली बजाकर, इस तरह से गतिविधियों से दो का अर्थ समझने की कोशिश करा देना चाहिए। इट मीन्स बच्चों को दो वस्तु, चार वस्तु, पाँच वस्तु या काउंटिंग्स की जो भी संख्या को अंडरस्टैंडिंग समझाना हो तो हम उसको दैनिक जीवन में उसके व्यवहारिक एग्जाम्पल दे करके, जैसे दो पेंसिल, दो बुक्स, दो किताबें, दो पत्तियाँ, दो प्रकार, दो बार तालियाँ बजा करके, दो को अन्य गतिविधियों करा करके दो का अर्थ समझाने की कोशिश करना चाहिए। हर बार शब्द दो पर जोर दें। इन विविध अनुभवों से बच्चे धीरे धीरे समझेंगे कि दो दो चीज़ों पर इन सारे समूहों में एक बात सामने है, वह समान बात दो का गुण। इसका इसका मतलब जब दो दो वस्तुओं का, किसी दो नहीं, तीन तीन वस्तुओं का समूह, तीन तीन वस्तुओं का ग्रुप, तीन तीन वस्तुओं की बात जब आएगी, इसका मतलब इसमें गुण में कुछ समानता है, वह समानता दो का गुण, तीन का गुण, चार का गुण, जिस संख्या का प्रत्यय देना हो उस संख्या को, कंसेप्ट को हम बच्चों में स्पष्ट रूप से समझा सकते हैं, बता भी सकते हैं और उसको हम व्याख्यायित भी कर सकेंगे। इस तरह से हम उनको पाँच, आठ अन्य संख्याओं को भी सिखा सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि संख्याएँ एक क्रम में ही सिखाई जाएं। इसका मतलब कि बच्चे इन संख्याओं को एक, दो, तीन, चार एक क्रम में सीख सकते हैं। संख्याओं को परंपरागत क्रम के बाद में भी कर सकते हैं। उस संख्या, इसका मतलब बच्चों में उन संख्याओं का कंसेप्ट, उन संख्याओं का अर्थ आ जाए। दो का मतलब क्या है, तीन का अर्थ क्या है, तीन का क्या गुण है, आठ का क्या गुण है, ये सब जब वो सीख जाएंगे तो जो एक इसका सीक्वेंस है काउंटिंग का, गिनती का, परिचय करने का, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात एंड सो ऑन हंड्रेड, इसका क्रम, जो परंपरागत क्रम है, इसको बाद में भी सीख जाएँगे। पहले वो ये समझें कि ये संख्याओं का मतलब क्या है, ये संख्या के क्या अर्थ निकलता है, उसको समझाने के लिए उनको हम उसी भी संख्या का, जैसे तीन संख्या को समझाना है तो तीन को हम तीन बार ताली बजा करके, तीन को तीन पेंसिल दिखा करके, तीन बुक दिखा करके, अन्य कोई गतिविधि करा करके, तीन बार बच्चों को प्ले ग्राउंड में दौड़ा करके, इस प्रकार से हम बच्चों को कुछ सीखने की बात देंगे उस संख्या का प्रत्यय बच्चों में स्पष्ट हो जाए। और जो संख्याओं का एक निश्चित परंपरागत क्रम है, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव एंड सो ऑन, इसको हम बाद में भी सिखा सकते हैं। इससे उन्हीं छोटी संख्याओं को समझने में मदद मिलेगी। हर बार हम उसे ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं, हमारे पास कितने कांचे हैं, मैं कितनी बार कूदा, कौन से से चार बच्चे बोर्ड पर आएँगे, वगैरह वगैरह अन्य संख्या जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार की संख्याएँ आएँ। इस प्रकार से हम बच्चों से प्रश्न पूछेंगे जिससे उन, उनमें अलग अलग संख्याओं का कंसेप्ट बन सके ना। जैसे पाँच का, आठ का, टेन का, हम अपनी कक्षा में दस दस बच्चों का समूह बना दें, तब पूछेंगे कितना समूह हुआ, दस दस तीन ग्रुप हुआ, कितने बच्चे हो गए। इस प्रकार से जब कक्षाएँ स्तर को धीरे धीरे बढ़ाएँगे और इस प्रकार से बच्चों को समझाने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट, लेकिन यह चेतावनी है कि बच्चे को दिखाने के लिए गिनते वक्त हम अक्सर एक ही चीज़ों को छूते हैं, एक या दो तीन ग्यारह कहते हैं, करते जाते हैं। ये भाई प्रकाशन है। किसी भी संख्या को सिखाते समय या काउंटिंग करते समय हम एक ही वस्तु को बार बार टच करते हैं, एक दो तीन वगैरह, ऐसा नहीं करना चाहिए। वे देखते हैं कि आप इन वस्तुओं को छू रहे हैं और हर बार प्रत्येक बार चीज़ों के लिए एक नया शब्द बोल रहे हैं। सही बात, जितनी गतिविधि कर रहे हैं और एक ही वस्तु को बार बार रिपीट कर रहे हैं तो उनके मन में आ जाएगा कि आप एक ही वस्तु को बार बार दिखा करके केवल अर्थ बदल दे रहे हैं। हो सकता है कि वे समझ समझें कि एक दो या तीन इन चीज़ों के ना, के नाम हैं, जैसा कि ऊपर दिए गए उदाहरण से विदित होता है। उदाहरण से हमने समझा कि जैसे ये समझ जाएँगे ये तीन है, चार है, पाँच है, केवल इस वस्तु का नाम पाँच है। हमने गिलास दिखा दिया पाँच, तो उनके मन में ये मस्तिष्क बन जाए गिलास को पाँच कहेंगे, ये नहीं समझे कि पाँच टाइप के गिलास है, पाँच गिलास है। इसका मतलब एक ही वस्तु को हम काउंटिंग के रूप में उनका डिफरेंस पैदा करें, ये ना पैदा करें कि ये वस्तु है तो उसका तीन के नाम से किया जाए, पेंसिल को दस के नाम से किया जाए, पार्ट खिलौना है कोई उसको एक नाम से किया जाए, उसका नाम पे हम संख्या का प्रश्न चिन्ह नहीं बनने देंगे।
हमें बच्चों को यह भी नहीं हम बच्चों से, बच्चों को यह भी नहीं समझाते कि दूसरी चीज़ों को दो इसलिए कहते हैं क्योंकि हम वास्तव में दो वस्तुओं के समूह की बात कर रहे हैं। हम चीज़ यह भी समझें, वो एक चीज़ वह जो हमने पहले छुई थी और वह जिसे अब हम छू रहे हैं, चूँकि इस प्रकार से बात को समझते हैं और इसलिए हम यह मान लेते हैं, मानकर चलते हैं कि बच्चे इसे समझ गए हैं। दरअसल हमें आभास तक नहीं होता कि बच्चे चक्कर में फंस गए। ठीक बात है, बहुत अच्छा कंसेप्ट है। इसमें है किसी भी दो वस्तुओं समूहों की जब हम चर्चा करते हैं, एक ही वस्तु को पहले हमने टच किया, फिर पुनः दूसरी वस्तु को टच किया। चूँकि एक ही वस्तु है उसको हम बार बार एक ही बात को प्रेस कर रहे हैं, इसलिए बच्चे हम मान हम मान के चलते हैं कि बच्चे सीख गए हैं, समझ गए। दरअसल ऐसा है नहीं। अब हम बच्चों हमें आभास तक नहीं होता कि बच्चे कंफ्यूज में पड़ गए। ऐसा कन्फ्यूजन से बचना चाहिए जब बच्चे को हम छोटे बच्चे को गिनती की संख्या का प्रत्यय कंसेप्ट पढ़ाते हों। नेक्स्ट, इस भ्रम के बचने का एक तरीका और भी है। अलग अलग अवसरों पर अलग अलग क्रम में तरह तरह की वस्तुओं और क्रियाओं को गिनने का अभ्यास कराया जाए। सही बात, जैसे हमने बच्चे को आज दूसरे इन्वायरमेंट में दूसरी गतिविधि करा करके कक्षा एक से नौ तक या पाँच तक की संख्याओं को सिखा दिया। अब कल इसी काउंटिंग को हम अलग सीक्वेंस में नौ से काउंटिंग करेंगे, nine eight two three four, अलग गतिविधि कराएँगे, अलग वस्तुओं के गिनने का अभ्यास कराएँगे, अलग वस्तुओं को हम देखने की पहचान कराएँगे, संख्याओं का अर्थ समझने का प्रयास कराएँगे। और हम यह भी करते हैं कि पहली चीज़ों को छूकर देखकर यह एक पत्ती ए है, उसके बाद पत्ती को अलग कर दें, फिर दूसरी पत्ती को उठाकर पहली पत्ती के साथ रख दें, बोले यह एक पत्ती है, एक और यानी दो हो गया। यही अभ्यास क्रियाओं के साथ कराएँ। जैसे आप एक दफ़ा ताली बजाकर बोलें ये एक है, फिर वही दो बार, तीन बार, चार बार, इसके कंसेप्ट में मन में ये न बने कि ताली को एक बोलते हैं, ये कंसेप्ट न बन पाए। और मैंने एक बार ताली बजाई, फिर दो बार ताली बजाई, फिर मैंने दो तीन बार ताली बजाई। इस प्रकार से आप पूछेंगे कितनी तालियां हुई। इस तरह से जाहिर हो कि संख्या के नाम का संबंध उस वस्तु क्रिया विशेष से न होकर उस समूह के आकार है जिसे हम अलग किया है। सही बात, ये कंसेप्ट बच्चे में ना बन जाए, ताली को एक कहते हैं, पत्ती को दो कहते हैं, ऐसा कंसेप्ट ना बन पाए। अलग अलग गतिविधि को ऐड करके उसको पहचान किया जाना चाहिए। उससे केवल ये अर्थ निकले कि ये केवल एक प्रकार की संख्या है जिसको हम रिपीट कर रहे हैं, जिससे ये संख्या का अर्थ निकलता है। इससे बच्चों को यह समझने में मदद मिलती है। संख्याओं का क्रम होता है और आगे आने वाली हर संख्या पिछली संख्या से एक अधिक होती है।
जब संख्याओं को समझ थोड़ा बहुत बच्चों में आ जाएगी तो ये प्रत्यय सेल्फ आ जाएगा कि संख्याओं का एक निश्चित क्रम होता है, एक क्रम के बाद ही दूसरी संख्या आती है और पहली संख्या से एक संख्या अधिक, एक ज़्यादा अगली संख्या होती है। संख्याओं के संदर्भ में पहलुओं में हम देखते हैं, संख्याओं के संदर्भ में हम देखते हैं कि ये जो संख्याएँ हैं, जैसे ध्यान रखना ज़रूरी होगा कि गिनती सिखाने के लिए चीज़ों का इस्तेमाल करते वक्त हम चीज़ों को हर बार एक खास पैटर्न जमा कर देते हैं। मतलब कि हम ज़्यादातर दो कंचों को ऐसे ऐसे छोटा छोटा, तीन को इस सीक्वेंस में, चार को ऐसा, बच्चे को यह गलतफहमी हो जाएगी कि दो, तीन, चार आदि का संबंध चीज़ों की उस खास बनावट से है। इसका मतलब दो कांचे का मतलब इसको ऐसा ही किया जाए। उसके मन में ये बातें आ जाएँगी कि दो का मतलब केवल ऐसा है, दो का मतलब ऐसा नहीं है, ये नहीं आना चाहिए। तीन का मतलब ऐसा है, तीन को हम ऐसा नहीं लिख सकते, या तीन को हम ऐसा नहीं लिख सकते, तीन को हम ऐसा नहीं लिख सकते। ये कम से बस चार है। जैसे ये चार कांचे का एग्जाम्पल दिया गया, चार कांचा ऐसा, उसके मन में ये कंसेप्ट न बन पाए हम चार को ऐसा नहीं लिख सकते, उसको ये समझ में आए चार केवल ऐसा ही लिखा जाएगा, चार को हम इस पैटर्न में भी लिख सकते हैं। हमें ये उसको समझ बनाना है, चार का मतलब इस चार छोटे छोटे कांचों से है, चार का मतलब इस खास बनावट में चक्री क्रम में रखे हुए चार के क्रम को नहीं मानेंगे। चार या तीन किसी भी संख्या का प्रत्यय कहने का मतलब उसके खास बनावट से नहीं, उसमें आने वाले मार्बल्स की बात हम समझेंगे, उसको इस बात को हम बच्चों में स्पष्ट समझाने का प्रयास भी करेंगे। ऐसी कंफ्यूजन बच्चों में गलतफहमियां मन मस्तिष्क में न बन पाए। बच्चों की ये गलतफहमियां दो तीन चार संख्याओं को उस खास बनावट से हो जाता है। इस तरह से बच्चों को दो या कंचे बताएँ, यदि हम जमाने के तरीके में बदलें तो यह समस्या से बच सकते हैं। तीन चीज़ें दिखाते समय उन्हीं तीन पंक्ति में से कभी त्रिकोणी दिखाएँ, कभी स्ट्रेट रो में दिखाएँ, कभी क्रॉस दिखाएँ, तो हम इस समस्या से बच सकते हैं। तीन चीज़ें दिखाते समय कभी उन्हें एक पंक्ति में दें, कभी त्रिकोणा रख दें, कभी उसकी बनावट बदल दें। इस प्रकार से चार चीज़ों को भी दिखाते समय उसका आकार में परिवर्तन कर दें, डिफरेंट कर दें, तो हो सकता है उस संख्या का समझ, उस संख्या का प्रत्यय बच्चों के मन मस्तिष्क में अस्थायी बन जाए। ठीक, तीन चार को ऐसा, तीन को ऐसा, तीन को इस सीक्वेंस में प्रेजेंट करें, तीन को ऐसे प्रेजेंट करें, तीन को ऐसे प्रेजेंट करें, इसका मतलब पैटर्न बदल दें। ठीक, आइडिया आया।
चलिए आगे देखते हैं। एक महिला अपने तीन वर्षीय बच्चों को, बच्चे को एक से पाँच तक गिनती सिखा रही है। इसके लिए वह बच्चों को अधिक अंक हिसाब का इस्तेमाल करती है। इस किताब में हर संख्या के सामने उतनी ही टॉफी बनी हुई है। देखते हैं, बच्चे को तीन का प्रत्यय समझा रही है, इसका मतलब एक, इसका मतलब दो, इसका मतलब तीन। देख रहे हैं, इस प्रकार से गतिविधि बच्चे में कराने का प्रयास करेंगे और इसका इशारा देते हुए इस फिगर की, इस आकृति की समझ देते हुए टॉफी के सामने बनी हुई आकृति की इशारा करती है, संख्या का नाम बोलती है, तभी बच्ची माँ के शब्दों को ज्यों का त्यों दोहरा लेती है। कुछ दिनों बाद जब बच्ची को कहा जाता है किताब में चार बताएँ तो सही सही बता दें। बच्ची को एक से पाँच तक की संख्याओं का अर्थ समझ लिया है, उसके विचारों को, तरीकों को सीखने की समस्याएँ हो सकती हैं। इस प्रकार से आप किसी भी गतिविधि करा करके, कोई भी गतिविधि करा करके संख्या अंडरस्टैंडिंग एंड संख्या गिनती से परिचय बच्चे को आप करा सकते हैं, इसके संकेतों के माध्यम से समझ सकते हैं। आज हमने गिनती से परिचय टॉपिक को पढ़ने का प्रयास किया। अब देखेंगे संख्या प्रत्यय की बात, गिनती की परिचय या गिनती से परिचय कैसे बच्चों को कराया जाए, इस टॉपिक को हमने देखा। अब संख्या प्रत्यय की समझ हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you class. हाँ, आपके लिए सूचना है, आप वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, लाइक शेयर और चैनल्स को सब्सक्राइब भी करेंगे। Thank you.